अभी ये लोग जो ये समाज का ठेकेदार लोग जो आ, खेसारी भैया से अगर एक छोटा सा भी गलती हो जाता है ना, आप लोग भी मिला लीजिएगा, उनसे अगर एक छोटा सा गलती हो जाए तो लोग उनको पूरा ट्रोल करना शुरू कर देते हैं, उनका एक एक पॉइंट को लेकर। खेसारी ने ये किया वो किया फलान ठेकान पूरा। कहाँ है वो समाज के ठेकेदार लोग कि पूरा उभर जाते हैं कि नहीं ये गलत है ये गलत है। का आज अतनो लिखे से गईले जा कि हाँ भाई कल्लू गलत कैले बाड़े, अतनो नहीं लिखल जाता के। अरे कम से कम ज्यादा लोग के देखावे खातिर ही लिख दो, बाकी लिख दो, अतना तो होके के चाहिए नो। इंसानियत तो साफ खत्म हो गई बाटे। हम का कहते नहीं कि तू केहू के गाली द, और ना कबो एकर तो हम कबो सपोर्ट भी ना करम कि आप किसी को गाली दीजिए, कभी नहीं। जादव जी का गाना है, जो किसी का भी गाना है, किसी के भी कास्ट के ऊपर गाना है, हम क्यों बोलेंगे? हम कौन होते हैं उनको रोकने वाले कि आप मत गाइए? क्यों बोलेंगे हम? काहे के लिए बोलेंगे हम कि हाँ भाई आप मत गाइए? ये तो अच्छी बात है ना कि लोग गा रहे हैं। जादू जी का गाना आता तो क्या जादू जी क्या बोले कि हाँ आपका बेटी बहन मेरे सपना में आती है? किसी दूसरे जात को गाली दिए हैं क्या जादू जी? और क्यों बोलेंगे कि हाँ भाई आप लोग जात, जात पे गाना मत गाइए? क्यों? हम कौन होते हैं बोलने वाले? ये तो खुशी की बात है कि लोग अपने अपने जाति पर गाना गा रहे हैं, अपने अपने गाने के माध्यम से अपने अपने जाति का प्रशंसा कर रहे हैं, गौरवान्वित कर रहे हैं अपने अपने जाति को, तो इसमें कहाँ से क्या गलत है? लोग करें, अच्छी बात है, ये करना चाहिए। नमस्कार, प्रणाम, मैं गायिका दीपांजलि यादव। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और आप सभी का आशीर्वाद तो हमेशा मेरे ऊपर बना है और उम्मीद है कि आप लोग हमेशा प्यार दुलार आशीर्वाद बनाए रखिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। जादव जी की बेटी सपनवा में आती है। इस अभद्र बात को लेकर मैंने दो दिन पहले एक वीडियो पोस्ट किया था। जिस वीडियो को देखकर और उस वीडियो में जो भी बात बोली गई है उस बात को सुनकर हमारे कुछ शुभचिंतक लोग हैं, कुछ भाई लोग भी हैं जो फोन कर करके बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, टॉर्चर कर रहे हैं हमें, और मैसेंजर के माध्यम से भी बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। फ़ोन से तो परेशान हैं ही, लेकिन जो मैसेंजर पे ऐसा ऐसा बात लिख रहे हैं कि आपके बीच में हम बोलने में सक्षम नहीं है। कुछ ज़्यादा ही नाराज हैं लोग हमसे। और मैं आप सभी से ये पूछना चाहती हूँ कि मैं क्या, कहाँ से क्या गलत बोल दी हूँ उस वीडियो में, क्या गलत बात बोली हूँ मैं? अगर हमारे समाज को, हमारे समाज की बहन बेटियों को, हमारे जाति को, हमारे धर्म को कोई गाली दे तो क्यों हम चुप बैठे? क्यों चुप बैठे हम?
हमारी बेटी बहनों को कोई सपनों में बुलाए तो क्यों हम चुप बैठे? ये व्यक्ति विशेष की बात नहीं ना है, ये जाति विशेष की बात की गई है। जादव, पूरे यादव जी को बोला गया है, तो फिर क्यों चुप बैठेंगे हम? कहां से क्या बोला गलत बोला गया है इसमें? हमारे समाज का कोई तौहीन करे तो हम क्यों चुप बैठे, क्यों ना हम बोले? हमारा हक बनता है बोलने का, और बोलेंगे, हमेशा बोलेंगे। जब जब ऐसा किया जाएगा तब बोलेंगे, हम हमेशा बोलेंगे ये चीज। और आप लोगों को बुरा लग रहा है, क्यों बुरा लग रहा है आप लोगों को? क्या गलत बोला गया है, क्या गलत बोल दिए हम उसमें? हमारे समाज को कोई गाली दे तो वो अच्छा बात, आपको सुनकर चुप लगा जाना चाहिए। क्यों चुप लगाएंगे हम? हमारा जाति तो हमारे लिए गर्व चीज होता है, गर्व है, मैं इस जाति से पैदा हूं, स्वाभिमान है हमारा जाति हमारा। जब इंसान पैदा लेता है ना, और जब उसको जाति का पता चलता है कि हाँ भाई हम इस जाति में हैं, जब सब कुछ जानने वाला हो जाता है तो उसको बहुत ही ज्यादा अपने ऊपर गर्व महसूस होता है कि मैं इस जाति में हूँ। लोग गर्व से अपना नाम बताते हैं कि मैं इस जाति का हूँ, मेरा ये नाम है, लोग अपना टाइटल जोड़ के बताते हैं, क्योंकि हमारा जाति हमारा स्वाभिमान है, और हमारे स्वाभिमान के साथ कोई खेले तो हम क्यों बर्दाश्त करें, काहे बर्दाश्त करें हम? हमारा तो हक बनता है उस पर बोलने का। क्या गलत बोल दी हूं मैं? आप लोग इससे भी पहले देखे होंगे कि बहुत सारा मैटर आता है, हमेशा देखिएगा कि मार्केट में एक ना एक मैटर फैला हुआ रहता है, कभी ना कभी कि ये इनको गाली दे दिए, इनके बारे में इन्होंने ऐसा कुछ बोला। आप लोग कभी नहीं सुना हो कि हम भाई किसी के बारे में किसी के सपोर्ट में उतरे या किसी के विरोध में उतरे, क्योंकि हमको उससे कोई मतलब ही नहीं है। ना ही हम किसी के सपोर्ट में उतरेंगे, ना ही हम किसी के विरोध में उतरेंगे। हम उन पे तो हमारा टिप्पणी करने का तो कोई, हम उस पर क्यों टिप्पणी करेंगे? क्या मतलब है हमको उससे, क्या मतलब है? हाँ भाई, जहां हमारा करना होगा हम वहां करेंगे। आज हमारा समय आया करने का, क्योंकि हमारे जाति को लोग गाली दिए, बहन बेटियों को लोग गाली दे रहे हैं, तो हमारा तो हक बनता है ना बोलने का, हम बोलेंगे ना, क्यों चुप लगाएंगे हम? हमारे, मैं जिस भी जाति से हूं, जिस समाज से हूं, हमारे हमारे मुंह पर हमारे जाति को कोई गाली दे और हम चुप लगा जाए तो उससे बड़ा कायर कोई नहीं होता है। मैं सिर्फ अपना ही नहीं बोल रही हूँ, आप सभी को भी बोल रही हूँ कि आप लोग कोई भी किसी भी जाति का हो और कोई भी किसी के भी मुंह पर बोले तो उसको कभी चुप नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि हमारा जाति हमारा स्वाभिमान है और हमें बोलना चाहिए।
ये व्यक्ति विशेष की बात नहीं है, ये जाति विशेष की बात थी और जिसे, जिसको हम सोचे कि भाई नहीं, इस पर बोलना चाहिए और बोलूँगी, बोली हूँ। मजबूरन आज आज मुझे दोबारा आना पड़ा क्योंकि आप लोग मुझे इतना ज़्यादा टॉर्चर कर दिए, इतना ज़्यादा परेशान आप लोग कर दिए हमको। कुछ लोग, कुछ भाई लोग ये भी बोल रहे हैं कि चाची की बाची सपनवा में आती है, आपने इस गाना का विरोध क्यों नहीं किया? अरे भाई तो इस गाना का हम सपोर्ट कब किए थे? इस गाना का सपोर्ट हम कब किए? ये तो आप लोग भी जानते हैं, पूरे पूरे लोग जानते हैं कि इस गाना का तो पूरा हल्ला था, चाची के बाची, चाची के बाची। क्योंकि इस गाने का जब ये गाना आया था, पूरी भोजपुरी इंडस्ट्री मतलब उलट से फेर हो गई थी, पूरा उलट फेर करके रख दिया गया था। लोग उसको पूरा, लोग पूरे विरोध किए थे इस गाने का, पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री इस गाना का विरोध की थी। तो इस छोटी सी कलाकार का क्या औकात बनता? हमारा कौन सुनता, कौन सुनता हमारा? और उस गाने का तो हम सपोर्ट भी नहीं किए थे। हम आके कभी आप लोगों को बोले कि आप लोग गलत किए? नहीं। आज हमें गलत लगा तो हम आप सभी के बीच में अपनी बातों को रखे कि हाँ भाई, हमारे साथ गलत हो रहा है ये चीज, हमारे समाज को गाली दिया जा रहा है। और जब भी हमारे जाति को बोला जाएगा ऐसा, हमारे माँ बहनों को बोला जाएगा, हमारे धर्म को बोला जाएगा, तो हम जरूर बोलेंगे, खड़े उतरेंगे, हम खड़ा होंगे उसके लिए हम, और खड़ा होना चाहिए सभी को। मैं तो ये भी बोलूंगी। और ये तो बात तो अलग है, लोग ये भी कह रहे हैं क्या कि यादव जी का गाना आता है तो आप कुछ नहीं बोलती हैं, मतलब का ही कुछ बोलेंगे हम। यादव जी का गाना है, जो किसी का भी गाना है, किसी के भी कास्ट के ऊपर गाना है, हम क्यों बोलेंगे? हम कौन होते हैं उनको रोकने वाले कि आप मत गाइए? क्यों बोलेंगे हम? काहे के लिए बोलेंगे हम कि हाँ भाई आप मत गाइए? ये तो अच्छी बात है ना कि लोग गा रहे हैं। जादू जी का गाना आता तो क्या जादू जी क्या बोले कि हाँ आपका बेटी बहन मेरा सपना में आती है? किसी दूसरे जात को गाली दिए हैं क्या जादू जी? और क्यों बोलेंगे कि हाँ भाई आप लोग जात, जात पे गाना मत गाइए? क्यों? हम कौन होते हैं बोलने वाले? ये तो खुशी की बात है कि लोग अपने अपने जाति पर गाना गा रहे हैं, अपने अपने गाने के माध्यम से अपने अपने जाति का प्रशंसा कर रहे हैं, गौरवान्वित कर रहे हैं अपने अपने जाति को। तो इसमें कहाँ से क्या गलत है? लोग करें, अच्छी बात है, ये करना चाहिए।
अपने गाना के माध्यम से अपने जाति का प्रशंसा कर रहे हैं लोग, तो ये अच्छा बात है, करना चाहिए। मैं तो हमेशा बोलती हूँ कि हाँ भाई गाएं, लेकिन कम से कम उसमें कभी ये नहीं होना चाहिए कि हाँ भाई हमारे जात के हमारा जात का अगर गाना है तो किसी दूसरे जाति का लोगों को ठेस ना पहुंचे, ये होना चाहिए हमेशा में गाना में, कि हम किसी को नीचा ना दिखाएं। हाँ भाई अपने समाज का गाना गाएं और उसका प्रशंसा करें, ये अच्छी बात है, कोई दुख की बात नहीं है। लेकिन बात कहाँ और आप लोग घसीटते हैं कहाँ। हमारे हमारे जाति को, हमारे समाज को जब भी बोला जाएगा तो मैं बोलूंगी। और आप लोग खुद देख लीजिए, आप लोग खुद मिला लीजिए कहाँ हैं अभी ये लोग जो ये समाज का ठेकेदार लोग जो आ, खेसारी भैया से अगर एक छोटा सा भी गलती हो जाता है ना, आप लोग भी मिला लीजिएगा, उनसे अगर एक छोटा सा गलती हो जाए तो लोग उनको पूरा ट्रोल करना शुरू कर देते हैं, उनका एक एक पॉइंट को लेकर। खेसारी ने ये किया वो किया फलान ठेकान पूरा। कहाँ है वो समाज के ठेकेदार लोग कि पूरा उभर जाते हैं कि नहीं ये गलत है ये गलत है। का आज अतनो लिखे से गईले जा कि हाँ भाई कल्लू गलत कैले बाड़े, अतनो नहीं लिखल जाता के। अरे कम से कम ज्यादा लोग के देखावे खातिर ही लिख दो, बाकी लिख दो अतना तो होके के चाहिए नो। इंसानियत तो साफ खत्म हो गई बाटे। हम का कहतनी कि तू केहू के गाली द और ना कबो एकर तो हम कबो सपोर्ट भी ना करम कि आप किसी को गाली दीजिए, कभी नहीं। लेकिन हाँ कोई गलत करे तो उसको कम से कम सीधा राह दिखाइए कि हाँ भाई आपसे ये गलती हुआ है, आप इसको सुधार कीजिए। कितना पोस्ट देखने के लिए मिल देखने को मिल गया अभी, कितना पोस्ट, कोई भी ऐसा हमको तो लग रहा है कि अब क्या हम बोले, कोई नहीं। और यही अभी उन लोगों से हुआ रहता, अगर खेसारी भैया से एक गलती हो जाए तो लोग उनको पूरा ट्रोल करना शुरू कर देते हैं, एकदम पूरा पीस के रख देते हैं लोग, एक ही मुद्दा को लेकर पूरा पचास बार घिसटेंगे एकदम। और अभी तो लोग कह रहे हैं कि जाए दा गलती हो गई बाटे अब खत्म कर दा बात के, भाई खत्म कर दा। लेकिन हम तो बात को खत्म कर रहे हैं ना, लेकिन फोन करके आप लोग पचास बार बहुत ज्यादा परेशान कर रहे हैं। आप ही लोग चाहते हैं इस बात को लमड़ाना, दूसरे को क्यों परेशान कर रहे हैं आप लोग? लोग कहते हैं कि भोजपुरी इंडस्ट्री एक है, एक मत है। कहाँ से एक मत है? यही तो एक मत है कि किसी किसी कलाकार को एकदम जो गलती होता है ना उसको पूरा उभार देते हैं, और कुछ कलाकार का गलती होता है ना तो सो, सोचते हैं कि कब उसको तोप दिया जाए, कब तोप दिया जाए, एकदम तोपा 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 जल्दी ज्यादा हो गई।
आ किसी का गलती हो ना तो उसको बहुत ज्यादा लमड़ाते हैं लोग कि ना अभी इसको और कम से कम पूरा खिलाया जाए। तो ये बहुत ही गलत बात है, इसको एक मत नहीं कहते हैं। एक मत दिखाना है तो सभी के लिए दिखाइए, छोटे बड़े कलाकार जो भी है, जिनसे भी गलती हो रहा है तो सबको एक मत दिखाना तो सबके लिए खड़ा होइए ना, तब ना लगे कि हाँ भाई सब लोग एक मत हैं। किसी के लिए खड़े होइएगा, किसी के लिए एकदम ये कर दीजिएगा। आप सभी से आग्रह है, निवेदन है कि आप लोग परेशान मत कीजिए। और ये बोलना तो मेरा हक था और अभी भी बोलती हूँ कि मैं बोलूंगी अगर ऐसा कुछ सुनने को मिलेगा तो। हमारे जाति के बारे में बोला गया था और मैं उचित समझी और उचित है भी, भले आपको गलत लगे लेकिन ये मैं कहीं से गलत नहीं समझती हूँ। और ऐसा जब भी सुनने को मिलेगा तो मैं हमेशा बोलूंगी। धन्यवाद।